हेलो फ्रेंज फिर सब्सक्राइब सभागे थे मेरे चैनल वोट्स नीवेस फ्रेंज आज के वीडियो में मैं रिवीव करने वाला हूं एम और पाई का जो ग्लोबल अपडेट है वो इसको इंस्टोल कर लिया है यह दोस्तों कोई भी ऑफिसियल अपडेट नहीं है यह अनओफिसियल रोम है जिसको आप अपने रेड्मी नोट 4 और रेड्मी 3S Prime पर इंस्टोल कर सकते हैं तो यहां पर दोस्तों आपको एंड्रो इस पर दोस्तों का आप रिव्यू कर लेते इसमें क्हा क्या चल रहा है क्हा क्या यह नहीं चल रहा क्या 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 फिटर ऐब तो यह भूटव बैस형 रिचियर तूश्तों हम बह्तिक आप देवसरेल हम बदर और व्यांद हिवाने और कराल अभिडियो उसक्तुरूब्य क प्राइम पर थोड़ा सा केमेरा में जो स्वीच करते हैं वक्त डिले हो जाता है पर रेड्मी नोट 4 पर कोई भी सुनी आ रहा है यहां पर आप वीडियो रोकुटिंग कर सकते हैं फोटोग्राफिक कर सकते हैं यहां पर आप देखे सकते हैं और उसके अलवाद उस्तों इस अब जी केम को भी यूजे कर सकते हैं आपको प्रन करें आप को यहां पर फिंगरपरेंट और विक्क्त नहीं आएकर यहां पर दूस्तों ऑाब वर्क कर रहा है तो इसमें भी निर्भी यहांस आपश्यूराइब तो श्न पनस्क्राइब अपने जो reach in आपने setup के दोरांची लग करिया है होई रहेगा इसमें कुछ भी changes वगरा नहीं होगे ये दूस्तो इसका दूसरा bug है उसके बाद दूस्तो यहाँ पर ringtone का जो भी bug था वो fix हो गया है आपको सिर्फ जो theme manager है theme manager का fix है उसको flash कर देना है तो यह भी अपना भी fix हो जाएगा अब दूस्तो हम status bar में bugs की बात करें तो यहाँ पर touch में कोई भी आपको bug देखनों को नहीं मिलेगा यहाँ पर दूस्तो हमारा जो reading mode हो ठीक से वर्क नहीं कर रहा तो यह दूस्तो हमारा तीसरा bug है बाकि दूस्तो यहाँ पर हमारा watch spot है wifi और bluetooth में आप अपना headphone को भी connect कर सकते है आपको वह भी दिक्कत नहीं आएगी और हमारा जो brightness हो भी ठीक तर से वर्क कर रहा है यहाँ पर दूस्तो ओटो brightness में अगर आपको कुछ भी प्रोब्लम आये तो आप मुझे बता सकते है इसको भी apply कर सकते हैं आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी यहाँ पर दूस्तो आप देखे सकते हैं कि लोग स्क्रीन पर मिने वाल पर जो apply किया है वह apply हो रहा है इसमें कुछ भी error नहीं आ रही है उसके बाद दूस्तो यहाँ पर मेरे पास एक third party theme जो है वह install है आपको सिर्फ दूस्तो थी मिनेजर पर जाके import फाल करना है और जो mtg file होती है उसको import कर देना है तो आपकी जो theme है वह apply हो जाएगी यहाँ पर दूस्तो आप देखे सकते कि कुछ कोई भी third party theme उसको आप आसान इसे apply कर सकते है यहाँ पर आपको कुछ भी error वगरा नहीं आयाएगी उसके बाद दूस्तो अगर आपके पास Redmi Note 4 है तो उसमें जो button slide की problem थी वह भी minute रोल कर दी है तो उमारा जो button है उसमें भी light जो हो working है यहाँ पर आपकी जो भी problem थी वह भी fix हो गई है अभी दूस्तो हम बात कर लेते हैं यहाँ पर अडिशनल सेटिंग में जो headphone का यानि की audio effect का जो problem था ओभी fix हो गया अभी तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं simply आपको अपना जो earphone है या फिर headphone है उसको plug-in कर देना है और आपको जो भी effect पसंद है उसको select कर सकते हैं तो यह भी problem जो हो अभी इस update में solo हो गया है तो आपको कुछ भी दिक्कत वगरा नहीं आएगी तो यहाँ पर दूस्तो इस रोम में आपको कुछ भी अगर बग वगरा जो है मिल जाता है तो आप मुझे comment section में बता सकते हैं और दूस्तों इसकी जो download link वगरा है वह आपको description में मिल जाएंगी दो वीडियो इसके लिए दूस्तों यह available है अभी फिलाल के लिए अपहला है हमारा Redmi 3S Prime और दूसरा है Redmi Note 4 तो अगर दूस्तों आपको यह रोम डाउनलोड करनी है तो description से डाउनलोड कर सकते हैं तो आसा करता हो दूस्तों यह वीडियो आपको पसंद नहीं होगा अगर दूस् मेरी चैनल पर पहली बार आये तो चैनल को प्लीज सस्क्राब भी कर लेना